hello everyone, आप लोग की अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट gobhi aloo ki sabji लेके आई हूँ, जो एक बार आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। पूरा रेसिपी ज़रूर देखिए। चलिए बना के इसको देखते हैं। इसको बनाने के लिए हम एक गोभी काट लिए, आलू को भी काट लिए, प्याज काट लिए हैं दो, और दो टमाटर रखे हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्ची है, इनको सारे को काट ली हूँ। और थोड़ा सा गर्म पानी कर लेंगे, क्योंकि आजकल गोभी में थोड़ा सा मतलब गंदे कभी कभी कीड़े मकोड़े रहते हैं ना, तो गर्म पानी में धुल लेने से सही हो जाता है, अच्छा से साफ़ हो जाता है। और मतलब अगर छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जिसको हम नहीं देख पाते वो भी निकल जाते हैं। मात्र इसको दो मिनट छोड़ देंगे हल्का नमक डाल के, और फिर उसके बाद इसको धो के सब्ज़ी बना लेंगे। थोड़ा सा कढ़ाई में हम तेल डालें और गोभी को फ्राई कर लेंगे। सच में फ्रेंड, आप बिना गोभी फ्राई किए भी बना सकते हैं, लेकिन एक बार फ्राई करके बनाने से सब्ज़ी बहुत ही हमारी स्वादिष्ट बनेगी। और समय बचाने के लिए इसी में हम आलू डाल दिए, आप दोनों को अलग अलग भी फ्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और चलिए एक मसाला बना लेते हैं। टमाटर को हम पीस लेंगे, प्याज को हम नहीं पीसेंगे, बस टमाटर और अदरक और लहसुन को और हरी मिर्च का पेस्ट बना के रख लेंगे। प्याज भी आप पीस सकते हैं, लेकिन प्याज को ऐसे ही ब्राउन करने से सब्ज़ी अच्छी बनती है। फ्राई करके हम gobhi aloo निकाल लिए हैं। उसके बाद कुछ खड़ा मसाला डाले हैं, जीरा डाले हैं और इसको अच्छे से भून लेंगे। सरसों का तेल डाले हैं, आप किसी भी कुकिंग ऑयल में इसको बना सकते हैं। और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल के प्याज को गुलाबी होने तक हम पका लेंगे। सच में ये gobhi aloo आप किसी भी पार्टी में बना सकते हैं, ऐसे घर में बना सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जो टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी ना, उसको भी इसमें डाल दिए हैं। कच्ची टमाटर थे इसलिए कलर ऐसा आया है, लाल ज़्यादा नहीं था, देहाती टमाटर था इसलिए ऐसे कलर आए हैं। और बहुत ही जल्दी और बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। फिर इसमें हम मसाला डाल लेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी मिर्च, मतलब रेगुलर मसाला जो डालते हैं वही डाल लेंगे और मिर्ची डाल लेंगे। स्वाद अनुसार नमक पहले ही डाल दिए थे। और सारे मसालों को अच्छे से तेल पका लेंगे जब तक कि तेल मतलब मसाले से तेल नहीं अलग हो जाए। और इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी भी डाल दी है, इससे स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपके पास हो तो ज़रूर ही डालें। उसके बाद मसाला हमारा जब पक जाएगा तो सारा आलू गोभी जो मैंने भून के रखा था फ्राई करके वो डाल दिए। आलू गोभी पूरी तरह से पका नहीं है, इसीलिए इसी के साथ डाल देंगे और ढक के थोड़ा सा पका लेंगे। ऐसे सब्ज़ी में मतलब गोभी एकदम सॉफ्ट नहीं होता है, अच्छे से पक जाता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। इसको धीरे धीरे पकाएंगे, मतलब पकाने में कुल हमें दस मिनट लग जाएंगे और धीमी गैस पे ही मतलब पका रहे हैं। थोड़ा सा पानी इस टाइम डाल देंगे, थोड़ा सा एकदम हल्का पानी। अगर आप ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो पानी ज़्यादा डाल दें और ऐसे पानी डाल के पका के आलू गोभी को सर्व कर लेंगे। सच में फ्रेंड बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनी है। एक बार मेरे कहने पे इस तरह सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक thank you.